ओके, तो ये डाउट क्लास है और इसमें आप अपने जो भी डाउट है वो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। मैं इसी टाइम आपका जो स्लॉट है इसमें वो डाउट क्लियर करूँगा। तो पहला जो डाउट पूछा गया है उस डाउट को मैं सोल्व कर रहा हूँ। उम्मीद है मुझे आपको मुझे मेरी आवाज़ जो है वो आ रही होगी। डाउट इंटरेस्टिंग है, ये एक बैलेंसिंग है आपकी chapter number eight eight redox reaction की। तो यहाँ पर S two O three two negative will give you, ये है आपका आई नेगेटिव और ये है आपका S four O six two negative. Acidic medium में ये आपको ऑक्सीडेशन नंबर से बैलेंस करनी है। तो ये बैलेंसिंग जो है बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये किसी एक एग्जाम में स्कूल में आ, आ भी चुकी है। तो ऑक्सीडेशन नंबर मेथड से अगर मैं बैलेंस करूँ तो हमें तीन बातों का पता होना चाहिए, ए, ओ और सी। ए का मतलब एटम्स, यहाँ दो आयोडीन है तो यहाँ दो लगा दो, बैलेंस हो गया। सल्फर यहाँ दो ही है, यहाँ चार है सल्फर, तो यहाँ दो लगाना ही पड़ेगा, तो ये बैलेंस हो गया। अब अगला जो होता है वो है ऑक्सीडेशन नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ देखेंगे तो यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है, ठीक है, और यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर अगर आप इसका निकालोगे तो आपको पता लगेगा यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर आएगा इसका इस तरीके से, देखो S two O three two negative, तो इसको ऑक्सीडेशन नंबर निकाल के देखो टू एक्स माइनस का six is equal to minus two, तो two x is equal to minus four, sorry plus four हो गया, आपको पता है कैसे, और ये आ गया प्लस टू, तो यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर इसका प्लस टू होगा। इसी तरह यहाँ अगर आप ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो ये तो माइनस वन हो जाएगा, यहाँ अगर आप निकालोगे तो देखो S four O six two negative, तो यहाँ आ गया आपका फोर एक्स माइनस का सिक्स टू ज़ा twelve is equal to minus two, तो four x is equal to plus का टेन, और एक्स की वैल्यू यहाँ इंटरेस्टिंग तरीके से टेन बाई फोर आती है। यही इस क्वेश्चन की खूबसूरती है जो आज तक आपने नहीं देखी होगी, टेन बाई फोर। हम इसको ऐसा का ऐसा यहाँ लगाएंगे, यहाँ कोई हम डिस्टिंग्विश नहीं करेंगे कि ये ऐसा क्यों आया है वगैरह वगैरह। अब आगे इस प्रोसेस को चलाते हैं, आपको यही लगेगा कि ये ten by four problem create करेगा, लेकिन ये जितना टिपिकल क्वेश्चन है उतना ही बहुत आसान भी है। देखना क्या होने वाला है। तो यहाँ पर जैसे कि हम देख पाएंगे कि यहाँ से इसको अगर इससे रिलेट करते हैं हम, तो साफ-साफ पता लग रहा है कि ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज हो रहा है। तो आपको बताना है कितना डिक्रीज हो रहा है ये। चलो जल्दी से चैट सेक्शन में जाओ और बताओ कितना डिक्रीज हो रहा है। यहाँ पर चैट सेक्शन में जाइए और बताइए कितना डिक्रीज हो रहा है। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को हम कर रहे हैं। यशिका ने बताया है वन डिक्रीज हो रहा है, जो कि गलत है। अब्दुल का भी गलत है, शिवानी का बिल्कुल ठीक है, बहुत बढ़िया शिवानी। यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है टू, क्योंकि आपने टू को तो मल्टी मल्टीप्लाई करा ही नहीं ना, तो यहाँ जीरो से माइनस टू होने का मतलब है डिक्रीज बाई टू।
माइनस साइन हम नहीं लगाएँगे क्योंकि हम बोल चुके हैं डिक्रीज बाई, ठीक है ना, डिक्रीज बाई का मतलब ही माइनस होता है। अब ये जो बात है ये कौन बताएगा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखना। देखो यहाँ अगर आप इसका टोटल ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे तो फोर को मल्टीप्लाई करोगे टेन बाई फोर से कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। अब इंटरेस्टिंग ये है कि यहाँ इंक्रीज हो रहा है, ये बात तो सच है। अब आपको ये बताना है इंक्रीज कितना हो रहा है। इंक्रीज बाई जिसने बता दिया वो तो हो गया करेक्ट। चलो दिमाग लगाओ इस इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को करते हुए कि यहाँ कितना इंक्रीज हो रहा है। नीट में भी ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, बताइए कितना इंक्रीज हो रहा है। अब्दुल गलत है ये, और कोई? आज अब्दुल ये दूसरी गलती है आपकी तरफ से, तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन कुछ खास ही है। बस मैं तो इतना पूछ रहा हूँ कि कितना इंक्रीज हो रहा है इतना बता दो। राइट में आपको फोर से मल्टीप्लाई करोगे टेन बाई फोर का क्या हो जाएगा आपका, टेन हो जाएगा, ठीक है ना। अब बताइए कितना इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे। एक और आंसर आया, देखते हैं। शिवानी बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर है ये। और कोई? देखो अगर आप यहाँ दो, यहाँ टोटल ऑक्सीडेशन नंबर देखते हो तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, फ्रंट से, टू टू जा फोर। लेकिन यहाँ ये भी तो है, इससे भी तो मल्टीप्लाई करते हैं हम, तो टू टू जा फोर, टू जा एट, तो एट यहाँ है और यहाँ फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो टेन है, तो इंक्रीज बाई टू। ये डिक्रीज बाई टू, ये इंक्रीज बाई टू, यानी आपको कुछ नहीं करना है। ऐसा कैसा लिख दो, आई टू प्लस में two S two O three two negative will give you two I negative plus में S four O six two negative. चलो तो देखते हैं कौन बताएगा लेफ्ट में टोटल चार्ज कितना है। लेफ्ट में टोटल चार्ज बताइए। अब हम सी को बैलेंस कर रहे हैं यहाँ पे, चार्ज लेफ्ट में टोटल चार्ज कितना है। लेफ्ट हैंड साइड में टोटल चार्ज कितना है। वेरी गुड अब्दुल, ये करेक्ट है, बढ़िया। और कोई? लेफ्ट में टोटल चार्ज, अब्दुल करेक्ट है, तो बिल्कुल सही बताया अब्दुल ने, टू टू जा फोर, तो ये आ गया आपका फोर नेगेटिव। राइट में टोटल चार्ज कितना है, क्या कोई बता सकता है राइट में टोटल चार्ज कितना है? वेरी गुड अब्दुल, ये आंसर भी करेक्ट है। राइट में भी टोटल चार्ज आपका फोर ही है, देखो टू नेगेटिव और यहाँ टोटल का टू नेगेटिव, तो टू और टू फोर नेगेटिव, तो ये आपका राइट में भी इतना ही है। तो ये आपका हो गया कुछ नहीं करना हमें, ये प्रॉपर बैलेंस इक्वेशन आपके सामने है। तो ये एक स्कूल ने पूछी थी, कितनी इंटरेस्टिंग रिएक्शन है जिसमें है तो बहुत आसान लेकिन लॉजिक इस्तेमाल हुए हैं। एक तो यहाँ लेफ्ट में ऑक्सीडेशन नंबर बताना हर किसी के लिए आसान नहीं होगा कि ये प्लस एट है, और ये टेन बाई फोर भी इसको इंटरेस्टिंग बनाता है। तो ये बढ़िया क्वेश्चन था, ये होता है खत्म। ये एक बच्चे की प्रॉब्लम थी। आप भी अगर आप चाहो तो अपनी प्रॉब्लम पूछ सकते हो, मैं आपका नाम डिस्प्ले नहीं करूंगा कि ये किसकी प्रॉब्लम है। रोज ये जो क्लास होगी डाउट क्लास ही चलेगी हमारी, जब तक हमारे पास ये अवेलेबिलिटी है। तो अपनी प्रॉब्लम आप पूछ सकते हो। जल्दी से चेक कर लेते हैं एक बार अगली प्रॉब्लम। अगली प्रॉब्लम पूछी गई थी चैप्टर नंबर नाइन, वैसे तो एट है, रिडॉक्स, चलो मिल गया। चैप्टर नंबर एट का ये है आपका ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अजीबो गरीब सा दिखने वाला ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व इतना अजीबो गरीब है नहीं जितना ये दिख रहा है। क्वेश्चन को रीजनिंग क्वेश्चन में बदला गया है और कितनी अजीबो गरीब बात पूछी गई है कि एल्कलाइन, यहाँ पर एल्कलाइन, दो एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट जो कि के एम एन ओ फोर होता है and acidic potassium permanganate both are used as an oxidant. फिर भी ऐसा देखो वो कह रहा है कि आप एल्कलाइन भी यूज कर सकते हो पोटेशियम परमैंगनेट, आप एसिडिक पोटेशियम परमैंगनेट भी यूज कर सकते हो, लेकिन जब काम यूज किया जाता है तो ना तो एल्कलाइन यूज करते ना एसिडिक। तो ये manufacturing of benzoic acid from toluene का जब हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो ये एक नया ही यूज करते हैं और उसका नाम है क्या, अल्कोहलिक पोटेशियम परमैंगनेट का यूज करते हैं, ठीक है ना, for the manufacturing of benzoic acid from toluene. तो वो क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि यार जब एल्कलाइन यूज कर सकते हैं, एसिडिक यूज कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा फिर अल्कोहलिक के एम एन ओ फोर यूज क्यों किया, write the balance reaction also. ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि होने को तो एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट भी होता है, एसिडिक पोटेशियम परमैंगनेट भी होता है, लेकिन जब हम बेंजोइक एसिड को मैन्युफैक्चर करते हैं फ्रॉम टॉलुइन तो हम एक नया यूज करते हैं, उसका नाम है अल्कोहलिक पोटेशियम परमैंगनेट। ऐसा क्यों? तो दो बड़े कारण हैं कि बनाने को तो तुम बना लो यार, बेंजोइक एसिड को बना सकते हो आप किससे, ये होता है बेंजोइक एसिड, ये देखो ये होता है बेंजोइक एसिड और ये होता है आपका टोलुइन। तो ये टोलुइन का मतलब सी एच थ्री। तो इस काम के लिए वो कह रहे हैं कि अल्कोहलिक पोटेशियम परमैंगनेट इस्तेमाल करते हैं, अल्कलाइन और एसिडिक इस्तेमाल नहीं करते। क्यों, ऐसा क्यों? तो दो कारण है। पहला और सबसे बड़ा कारण है कि ये प्रोसेस बहुत ही महंगा पड़ता है। किसका? एसिडिक और बेसिक, इसका बहुत ही महंगा पड़ता है। तो cost of adding an acid और बेस इज अवॉइडेड। तो पहला बड़ा कारण है कॉस्ट।
ये महँगा पड़ता है। दूसरा दूसरा बड़ा कारण, since reaction occur faster in homogeneous, homogeneous phase में, होमोजीनस फेस में रिएक्शन क्या होती है, फास्ट होती है। तो यहाँ पर अगर आप एसिडिक या एल्कलाइन फेस लाते हो तो रिएक्शन क्या हो जाती है, हेट्रोजीनस। और अगर एल्कोहलिक पोटेशियम परमैंगनेट रखते हो तो देखो बेन ये जो है ये आपका नॉन पोलर है, ठीक है ना, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है तो नॉन पोलर है। और KMnO4 अगर आप एसिडिक और बेसिक फेज में लाओगे तो ये पोलर हो जाएगा। अल्कोहलिक भी एक इसको नॉन पोलर, अल्कोहलिक जो है ना वो नॉन पोलर फेज प्रोवाइड करता है, तो non polar non polar homogeneous हो गए, इसीलिए होमोजीनियस केस के लिए ये रिएक्शन फास्ट होती है और कोई कारण नहीं था। एक्सप्लेनेशन आप कहीं से भी अब पढ़ लेना, लेकिन ये दो बड़े रीजन आपको साफ दिखाई देंगे। एक कॉस्ट ज्यादा होती है एसिडिक और अल्कलाइन की, और एक होमोजीनियस में ये रिएक्शन फास्टर रेट से होती है। ये हो गया क्वेश्चन खत्म। इसी का जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन है, when concentrated sulphuric acid is added to inorganic benzene, ऊपर वाले के दो रीजन आपको पता लग ही गए हैं। तो वो कह रहा है कि सल्फ्यूरिक एसिड होता है कॉन्क एच टू एस ओ फोर, इसको अगर इनऑर्गेनिक मिक्सचर डालते हैं क्लोराइड में, अब ये एच टू एस ओ फोर क्या है, ये एच टू एस ओ फोर है और इसमें डाल दिया आपने एन ए सी एल, यानी आपने क्लोराइड डाला है। देखो ये बोल रहे हैं ना, ये बोल रहे हैं कि containing chloride we get colourless pungent smell of HCl। हमें क्या मिलता है, कलरलेस पंजेंट स्मेल मिलती है HCl की। लेकिन यही चीज but, but if the mixture contain bromide, अगर यहाँ NaCl की जगह NaBr आ जाए तो हमें क्या मिलता है, we get red vapour of bromine, ठीक है ना। तो ये कह रहा है कि अगर हम इसकी जगह क्या डाल दें, एच टू एस ओ फोर में इसकी जगह क्या डाल दें, एन ए बी आर डाल दें, तो हमें रेड कलर मिलता है, ठीक है। और अगर हम NaCl डाल देते हैं, क्लोराइड डाल देते हैं, तो हमें पंजेंट स्मेल मिलती है HCl की, HCl की पंजेंट स्मेल मिलती है। तो ऐसा क्यों है? यहाँ है आपकी पंजेंट स्मेल और यहाँ है आपका रेड कलर, ये है रेड वेपर ऑफ ब्रोमीन मिलते हैं, ठीक है। और जबकि दोनों एक ही परिवार के ही हैं, देखो NaCl और NaBr एक ही परिवार के हैं, फिर भी दो दो अलग अलग चीजें क्यों मिलती हैं? क्वेश्चन में ये पूछा गया है। दोनों एक परिवार के होने के बावजूद भी ये अलग अलग चीजें ऑब्टेन क्यों होती हैं? तो ये है इसकी एक्सप्लेनेशन। पहला केस, जब हम एच टू एस ओ फोर में क्या डालते हैं, NaCl डालते हैं, NaCl, तो जो रिएक्शन प्रोसीड होती है वो इस तरीके से प्रोसीड होती है, टू N A H S O four, ठीक है, और प्लस में क्या आपका KCl, KCl बोल रहा हूं मैं, HCl, ये HCl आ गया। ये HCl जो है वो वीक रिड्यूसिंग एजेंट है, वीक रिड्यूसिंग एजेंट या वीक एसिड भी बोल सकते हो, रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है। और इसी की स्मेल क्या होती है, पंजेंट स्मेल होती है। अब इस वीक रिड्यूसिंग एजेंट को अगर आप चाहो कि दोबारा ये H two S O four के साथ कंबाइन हो जाए तो आंसर आता है नो रिएक्शन, यहाँ नो रिएक्शन होती है, यानी आपको आगे रिएक्शन नहीं मिलेगी, नो रिएक्शन, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अगर इसकी जगह H two S O four की जगह इसमें एन ए सी एल की जगह एन ए बी आर डालते हैं तो अब जाहिर सी बात है हमें क्या मिलेगा, N A H S O four plus में टू एच सी एल की जगह मिलेगा हमें टू एच बी आर. अब ये वीक नहीं है, ये आपका स्ट्रॉन्ग, इसके लिए मैं एक वर्ड यूज करूंगा, strong reducing agent, strong reducing agent. तो this is your strong reducing agent, जो बड़े आसानी से इसको रिड्यूस कर देगा। जो आया ना आपका एच बी आर, ये एच बी आर आपका ये H two S O four को रिड्यूस कर देगा बिल्कुल, और जो रिएक्शन प्रोसीड होगी उसमें ये बी are to निकालेगा, एस ओ टू निकालेगा और ये निकालेगा टू एच टू ओ। तो जो रेड वेपर आया है वो ब्रोमीन का होता है, ठीक है। इस ब्रोमीन के नीचे हम लिखेंगे this is red vapour of bromine. तो ये वजह है इसकी रेड वेपर की, और ये वजह है इसके वीक रिड्यूसिंग एजेंट और स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट जो एच बी आर आता है ये, और वीक रिड्यूसिंग एजेंट इसको रिड्यूस नहीं कर पाता, नो रिएक्शन। लेकिन ये जो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है वो H two S O four को रिड्यूस कर देता है। तो ये जो ब्रोमीन आता है ये रेड वेपर है ब्रोमीन का। तो ये थी ये कुछ डाउट बच्चों के, अ, जो मैंने सॉल्व कर दिए हैं। आपको भी पूरी केमिस्ट्री के अंदर अगर कोई भी डाउट है उसकी या तो पिक मेरे पास सेंड कर दो या फिर व्हाट्सएप कर दो, मैं उसी शाम को इस स्लॉट में आपकी इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दूंगा। तो होपफुली ये आपको समझ में आया होगा। आज का कुछ नया, अ, कॉन्सेप्ट था और एग्जाम में आने लायक भी है। इससे पहले वाली रिएक्शन एग्जाम में आने लायक है, ये वही वाले तो मैं बोलूंगा नहीं कि ये एग्जाम में आती है, बट ये बैलेंसिंग एग्जाम में आ चुकी है, मैंने देखी है। तो thank you so much for the doubt class. आप अगली डाउट क्लास के लिए अपने क्वेश्चन मुझे सेंड कर सकते हो and we will discuss them properly. Thank you so much, take care.